हेलो गाइज, मेरे YouTube channel SARAL KITAB में आपका स्वागत है। मैं आप लोगों को जीरो लेवल से लेके हाई लेवल तक की स्टडी कराऊंगा और आप लोगों के जो भी डाउट्स हों आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले यदि आप लोग मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
पिछली वीडियो में हम लोगों ने सिंपली सपोर्टेड बीम में एक मोमेंट लगा हुआ न्यूमेरिकल सॉल्व किया था, उसका एसएफडी और बीएमडी प्लॉट किया था। अब हम लोग अगला केस पढ़ेंगे Overhanging Beam. Overhanging Beam का क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले हम लोग समझेंगे Overhanging Beam है क्या। तो Overhanging Beam उसे कहते हैं जो अपने सपोर्ट से बाहर निकली हो, अपने सपोर्ट से बाहर निकली हो, चाहे वो सपोर्ट से एक तरफ से बाहर निकली हो या सपोर्ट के दोनों तरफ से बाहर निकली हो। अगर वो सपोर्ट से एक तरफ से बाहर निकली है तो उसे वन साइडेड Overhanging Beam कहेंगे, और अगर सपोर्ट के दोनों तरफ से बाहर निकली है तो उसे कहेंगे बोथ साइड Overhanging Beam. तो हम लोग, मैंने एक ये फिगर बनाया है, ये इसमें हमारी बीम, बीम में ये सपोर्ट है, ए और बी पॉइंट पे सपोर्ट है। ए और बी पॉइंट पे सपोर्ट होने के बाद बी पॉइंट से हमारी बीम ये बाहर निकली है, जिसको हमने सी पॉइंट दे दिया। तो ये यहाँ पे देख रहे हैं बीम हमारी एक साइड से बाहर निकली है सपोर्ट से, तो इसके कहे, इसको कहेंगे वन साइड Overhanging Beam. <clears throat> लंबाई मान लेते हैं इसकी, ये जो लंबाई है इसको हम लोग मान लेते हैं पाँच मीटर, और इसके इस भाग में हम लोग कुछ भाग में यूडीएल लगा देते हैं, जिसकी लंबाई हम लोग दस मीटर मान लेते हैं।
और एक यहाँ पर हम लोग पॉइंट लोड लगा देते हैं जिसकी यहाँ से दूरी है पाँच मीटर और यहाँ से ये दूरी भी पाँच मीटर है। फिर इस यूडीएल की जो वैल्यू है दस किलो न्यूटन प्रति मीटर और ये पॉइंट लोड हम लोग मान लेते हैं कि बीस किलो न्यूटन का पॉइंट लोड लग रहा है। और एक पॉइंट लोड हम लोग बीम के किनारे पर लगा देते हैं, इसकी मान मान लेते हैं तीस किलो न्यूटन का ये पॉइंट लोड किनारे पर लग रहा है। ये हमारा ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, इसको हम लोग डी पॉइंट दे देते हैं और ये हमारा ई पॉइंट हो गया। अब हम लोगों को इसका एसएफडी और बीएमडी प्लॉट करना है। तो हम, हम लोग वही पुराना फंडा, क्या summation vertical force is equal to zero, summation vertical force is equal to zero. तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं यहाँ से हमारा रिएक्शन बल आर ए लगेगा और यहाँ से हमारा बी पॉइंट से रिएक्शन बल आर बी लगेगा। तो नीचे से लगने वाला बल कितना हुआ, R A plus R B. ऊपर से लगने वाला बल कितना होगा, एक तो ये थर्टी, दूसरा ये ट्वेंटी और तीसरा कितना होगा टेन इंटू टेन मतलब हंड्रेड। तो हमारा जो टोटल बल आ जाएगा वो कितना आ जाएगा वन फिफ्टी किलो न्यूटन का। इसको हम लोग समीकरण एक मान लेते हैं। फिर समेशन ऑफ मोमेंट ले लेते हैं जीरो के equal, summation moment is equal to zero. Point A के अबाउट हम लोग मोमेंट ले लेते हैं, पॉइंट ए के सापेक्ष आघूर्ण लेने पर जब हम लोग पॉइंट ए के सापेक्ष आघूर्ण लेंगे तो देख रहे हैं ये हमारा थर्टी इंटू यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है, दस, दस, बीस, पाँच, पच्चीस। तो ये थर्टी इंटू पच्चीस का क्लॉकवाइज आघूर्ण है और क्लॉकवाइज आघूर्ण हम लोग नेगेटिव लेते हैं तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, थर्टी इंटू पच्चीस, थर्टी इंटू ट्वेंटी फाइव। फिर आर बी हमारा एंटी क्लॉक है तो आर बी इंटू ए तक की डिस्टेंस कितनी है, दस है। फिर ये हमारा जो डी पॉइंट पे मोमेंट लग रहा है, सॉरी फोर्स लग रहा है ट्वेंटी का, इस ट्वेंटी के कारण ए पॉइंट पर आघूर्ण कितना आएगा, माइनस का ट्वेंटी इंटू फिफ्टीन। फिर इस यूडीएल के कारण पॉइंट लोड आएगा। अच्छा, मैंने यूडीएल को पॉइंट लोड में कन्वर्ट करने का मेथड बता दिया है, अगर आप लोगों को नहीं पता है तो आप लोग मेरे जो पिछली वीडियो है एसएफडी और बीएमडी के सिंपली सपोर्टेड की जिसमें यूडीएल लगा है, आप लोग वहाँ से जाके सीख सीख सकते हैं कि यूडीएल को पॉइंट लोड में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो इसको कन्वर्ट करेंगे तो कितना आएगा, हंड्रेड इंटू यहाँ से मिड पॉइंट से दूरी कितनी होगी, फाइव is equal to zero. यहाँ से हम लोग इसको कैलकुलेट करेंगे कितना आ जाएगा, ten R B is equal to, इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, ये कितना आएगा, thirty into twenty five plus twenty into fifteen plus hundred into five, हमारे पास आ जाएगा पंद्रह सौ पचास। सॉरी एक गलती हो गई, आर बी हमारा बीस है, दस ना हो कि ये बीस है। यहाँ से आर बी की यहाँ तक की दूरी कितनी आएगी, बीस। ये कितना आ जाएगा, twenty R B is equal to thirty into twenty five plus twenty into fifteen plus hundred into five. हम लोग इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, कितना आएगा, thirty into twenty five plus twenty into fifteen plus हंड्रेड इंटू फाइव, ये कितना आ गया? पंद्रह सौ पचास। पंद्रह सौ पचास, इसमें हम लोग बीस का भाग देते हैं तो कितना आ जाएगा? ये हमारा पंद्रह सौ पचास आया। यहाँ से अगर हम लोग आर बी की वैल्यू निकालें तो कितना आ जाएगा? सतहत्तर दशमलव पाँच किलो न्यूटन। अब आर बी का मान हम लोग उठा के इक्वेशन फर्स्ट में रख दें तो कितना आएगा? लिखेंगे यहाँ पर फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट कितना आएगा? R A plus R B मतलब seventy seven point five is equal to one fifty. यहाँ से हम लोग आर ए की वैल्यू निकाल लेते हैं, one fifty minus seventy seven point five कितना आ गया? Seventy two point five kilo newton. हम लोगों ने देखा आर ए और आर बी दोनों के मान निकला है। अब हम लोगों को shear force निकालना है, तो चलिए निकालते हैं shear force. Shear force निकालने के लिए सबसे पहले हम लोग shear force सी पे निकालेंगे। जब हम लोग सी पे निकालेंगे तो हम यहाँ पे एक सेक्शन मान लें। सेक्शन के राइट साइड, सेक्शन के राइट साइड ऊपर से नीचे लगने वाला बल क्या होता है? डाउनवर्ड हमारा नेगेटिव होता है, तो ये कितना आ जाएगा? माइनस का थर्टी किलो न्यूटन। हम लोग माइनस क्यों ले लिए, ये मैंने पिछले वीडियो में साइन कन्वेंशन में बता दिया था। फिर हम लोग बी पे निकालेंगे shear force. Shear force B, B point पे जब हम लोग shear force निकालेंगे तो इस पर हम लोग दो बार निकालेंगे, मतलब एट पॉइंट और टिल पॉइंट। पहले हम लोग निकालते हैं टिल पॉइंट। टिल पॉइंट का मतलब ये है कि बी पॉइंट पे जो हमारा रिएक्शन बल लग रहा था उसको हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे, तो कितना आ जाएगा? माइनस का थर्टी किलो न्यूटन।
क्योंकि हम लोग इसको कंसीडर नहीं किए तो केवल थर्टी किलो न्यूटन का ही बल आएगा। फिर जब हम लोग S F B at point पे निकालेंगे, मतलब बी पॉइंट पे लगने वाला जो बल है रिएक्शन बल, उसको भी हम लोग कंसीडर करेंगे, तो कितना आ जाएगा, माइनस का थर्टी प्लस रिएक्शन बल आर बी, आर बी की वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव, इसको हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव माइनस का थर्टी, ये कितना आ गया, forty seven point five, forty seven point five kilo newton. अब हम लोग shear force निकालेंगे डी पॉइंट पे, shear force डी पॉइंट। जब हम लोग shear force डी पॉइंट पे निकालेंगे तो देख रहे हैं कौन कौन सा बल लग रहा है। एक हमारा थर्टी का डाउनवर्ड, एक आर बी अपवर्ड लग रहा है और डी पे हमारा ट्वेंटी का डाउनवर्ड लग रहा है। तो हमारा कितना आएगा, थर्टी डाउनवर्ड है माइनस का थर्टी, फिर प्लस का आर बी, आर बी की वैल्यू सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव और ये ट्वेंटी, ये कितना आ जाएगा माइनस का ट्वेंटी। इसको हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। Seventy seven point five minus thirty minus twenty कितना आ गया, twenty seven point five, twenty seven point five kilo newton. अब हम लोग shear force निकालते हैं ई पर। shear force हम लोग जब ई पे निकालेंगे तो कितना आएगा, देख रहे हैं ई पे कितना बल लग रहा है, माइनस का थर्टी, रिएक्शन बल आर बी और ट्वेंटी का, ई पॉइंट पे कोई पॉइंट लोड है नहीं, तो कितना आ जाएगा, माइनस का थर्टी प्लस का सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव माइनस का ट्वेंटी, इसकी भी वैल्यू कितनी आ जाएगी, twenty seven point five kilo newton. अब हम लोग निकालेंगे shear force ए पॉइंट पर। shear force ए पॉइंट पे, shear force ए पॉइंट पे जब निकालेंगे तो दो बार निकालना पड़ेगा, नहीं तो क्वेश्चन एस एफ डी बनाने में गलत हो जाएगा। तो shear force निकालते हैं हम लोग टिल पॉइंट पे। टिल का मतलब ए पॉइंट पे लगने वाला रिएक्शन बल हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे। तो देखते हैं कितना आता है, माइनस का थर्टी ए पॉइंट लोड प्लस रिएक्शन बल आर बी सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव माइनस का ये ट्वेंटी और माइनस का ये टेन इंटू टेन का यूडीएल है, मतलब हंड्रेड आ जाएगा जब पॉइंट आउट में बदलेंगे। इसको हम लोग कैलकुलेट करते हैं, कितना आएगा, Seventy seven point five minus का थर्टी माइनस ट्वेंटी माइनस का हंड्रेड, कितना आ गया? माइनस का सेवेंटी टू पॉइंट फाइव हमारा आ गया ये माइनस का seventy two point five kilo newton. हमारा shear force हर पॉइंट पे निकल आया है। अब हमें क्या करना है, shear force diagram प्लॉट करना है। Shear force diagram प्लॉट करने के लिए हम लोग एक रेफरेंस लाइन मान लेते हैं। सी पॉइंट पे हमारा shear force का मान माइनस थर्टी है, तो रेफरेंस लाइन से माइनस थर्टी हम लोग मान लिए, ये आ रहा है। फिर बी पे टिल पॉइंट पे कितना आ रहा है, माइनस का थर्टी, तो इसी के जस्ट बराबर यहाँ से रेफरेंस लाइन से माप लेंगे हम लोग, माइनस का थर्टी ये आ गया। फिर एट पॉइंट पे कितना आ रहा है, फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव, बी पे एट पॉइंट पे, तो यहाँ से हम लोग forty seven point five measure कर लेंगे, ये इतना आ गया। फिर डी पे कितना आ रहा है, ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव, यहाँ से ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव ये मान लिए। फिर ई पे कितना आ रहा है, ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव ही, यहाँ से हम लोग ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव मेजर कर लिए। उसके बाद जब हमारा shear force टिल पे निकला था, टिल पे कितना, ए पे टिल कितना आ रहा है, माइनस का सेवेंटी टू पॉइंट फाइव, तो यहाँ से हम लोग सेवेंटी टू पॉइंट फाइव मेजर करेंगे, मान लीजिए ये आ गया इतना। अभी हम लोग एट पे नहीं निकाले हैं। Shear force A at, at पे कितना आएगा देख लेते हैं, माइनस का थर्टी। एट पे निकालने का मतलब इस पॉइंट पे लगने वाला रिएक्शन बल भी कंसीडर कर रहे हैं, माइनस का थर्टी प्लस का सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव माइनस का ट्वेंटी माइनस का हंड्रेड और प्लस का सेवेंटी टू पॉइंट फाइव। इसको हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। Seventy seven point five plus seventy two point five plus sorry minus thirty minus twenty minus hundred, कितना आ गया, जीरो। तो इस पॉइंट पे Shear force का मान कितना आ गया, जीरो किलो न्यूटन। तो ए एट पे कितना आएगा, जीरो। अब हम लोग इन सारे पॉइंट्स को मिला देते हैं।
इसको हम लोग ऐसे मिला दिए। फिर हम लोग देख रहे हैं सी से बी तक कोई लोड नहीं है, तो हम लोग इसको स्ट्रेट मिला देंगे। फिर बी पर एक रिएक्शन बल के कारण हमारा shear force पॉजिटिव जा रहा था, ये हमारा पॉजिटिव चला गया। फिर बी से डी कोई लोड नहीं है, हम लोग सीधे आ गए। फिर डी पॉइंट पे एक पॉइंट लोड के कारण रिएक्शन shear force का मान 27.5 आ रहा है, तो यहाँ से 27.5 का ये है, इसको इस तरीके से मिला देंगे। फिर ई से डी कोई लोड नहीं है तो हम लोग सीधे आ गए। उसके बाद जो हमारा ए पॉइंट पे, ए टिल पॉइंट पे shear force निकला है वो है माइनस का 72.5, तो माइनस सेवेंटी टू पॉइंट फाइव हम लोग ये माने हैं। तो इसको हम लोग, ये यूडीएल लगा है तो इसको हमें इंक्लाइंड मिलाना होगा। हम लोगों ने इसको ये इंक्लाइंड मिला दिया। अब एट पॉइंट पे जीरो आ रहा है तो इसको यहाँ से ये जीरो मिला दिया। ये बना हम लोगों का shear force diagram. ये वैल्यू, सॉरी, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव। ये हमारा वैल्यू कितनी है, थर्टी। ये वैल्यू है हमारी फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव, ये वैल्यू है हमारी ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव और ये वैल्यू है हमारी सेवेंटी टू पॉइंट फाइव। ये हमारा एस एफ डी बन के कंप्लीट हुआ। अब हमें Bending moment diagram बनाना है। Bending moment diagram बनाने से पहले हमें Bending moment हर पॉइंट पे निकालना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग Bending moment diagram प्लॉट करते हैं, कैसा प्लॉट होगा। पहले हम लोग ये डॉटेड लाइनें बढ़ा लेते हैं। अभी तक हम लोग हर पॉइंट पे shear force निकाले, लेकिन shear force हमारा इस पॉइंट पे जीरो हो रहा है। इस पॉइंट पे shear force जीरो होने का मतलब है यहाँ पर shear force का मान जीरो है, तो यहाँ पर Bending moment हमारा सबसे मैक्सिमम निकलेगा। तो हमें इस पॉइंट पर Bending moment का मान भी निकालना पड़ेगा।
इसको हम लोग डॉटेड करके ऊपर भी मिला देते हैं। ये हमारा हो जाएगा एफ पॉइंट। अब देखें, ये दूरी हमारी 10 मीटर थी यहाँ से लेके यहाँ तक। अगर हम ये दूरी को x मान लें तो ये कितनी रह जाएगी, 10 माइनस एक्स। क्लियर। अब हम लोग अगर इस x की वैल्यू निकाल लें तो हम ये बता सकते हैं कि ई पॉइंट से कितनी दूरी पर shear force का मान जीरो हो रहा है। तो चलिए हम लोग x की वैल्यू निकालते हैं। Shear force diagram में हम लोग देख रहे हैं कि एक ये छोटा वाला त्रिभुज बन रहा है और एक ये बड़ा वाला त्रिभुज बन रहा है। दोनों त्रिभुज हमारे समरूप त्रिभुज हैं। तो समरूप त्रिभुज की यहाँ पर देखने दोनों त्रिभुज समरूप हैं। तो हम लोग करेंगे क्या, तो हम लोग क्या करते हैं, समरूप त्रिभुज है तो इसका बेस बराबर इसके बेस और इसका ये जो लंब है इसके लंब के, मतलब x बटे ये दूरी बराबर टेन माइनस एक्स बटे ये दूरी। हम लोग निकालते हैं x बटे ये दूरी हमारे पास कितनी है यहाँ से यहाँ तक, 27.5, मतलब 27.5 इज इक्वल टू किसके आ जाएगा, hundred oh sorry ten minus x divide by seventy two point five. अब हम लोगों को यहाँ से x की वैल्यू निकालती है। इसका हम लोग मल्टीप्लाई करा दें तो कितना आ जाएगा, seventy two point five x is equal to twenty seven point five into ten minus twenty seven point five x. इसको हम लोग इधर ले आते हैं तो कितना आ जाएगा, seventy two point five x plus twenty seven point five x is equal to कितना आ जाएगा, टू सेवेंटी फाइव। इसको हम लोग ऐड कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, हंड्रेड एक्स, हंड्रेड एक्स बराबर टू सेवेंटी फाइव या एक्स बराबर कितना आ जाएगा, two point seven five metre.
मतलब जो हमारा x की वैल्यू है कितनी निकल के आ गई, 2.75। मतलब ई पॉइंट से 2.75 की दूरी पर जो shear force का मान है वो कितना हो रहा है, जीरो। ये वैल्यू कितनी है, 2.75। तो अब हम लोगों को यहाँ पर पॉइंट एफ पर Bending moment का मान और निकालना पड़ेगा। तो चलिए निकालते हैं हम लोग। अब हम लोग Bending moment निकालते हैं। चलिए निकालते हैं हम लोग Bending moment. Bending moment हम लोग निकालते हैं Bending moment सी पॉइंट पे। Bending moment सी पॉइंट पे देखते हैं, सी पॉइंट पे बल तो लग रहा है थर्टी का, लेकिन डिस्टेंस कितनी है, जीरो। तो Bending moment का मान कितना आ जाएगा, जीरो किलो न्यूटन मीटर। फिर निकालते हैं हम लोग Bending moment बी पर। बी पर जब हम लोग निकालेंगे तो कितना आएगा, थर्टी इंटू ये डिस्टेंस कितनी है, फाइव, तो कितना आ जाएगा, थर्टी इंटू फाइव। लेकिन ये हमारा क्लॉकवाइज आघूर्ण है, क्लॉकवाइज आघूर्ण हम लोग नेगेटिव लेते हैं, ये कितना आ जाएगा, माइनस का 150 किलो न्यूटन मीटर। फिर अब हम लोग Bending moment डी पॉइंट पे निकालते हैं। डी पॉइंट पे निकालने के लिए हम लोग देख रहे हैं एक थर्टी के कारण मोमेंट आएगा और एक आरबी के कारण मोमेंट आएगा, तो कितना आएगा, माइनस का थर्टी इंटू इस थर्टी की यहाँ तक दूरी five five ten plus R B की value seventy seven point five into R B की यहाँ तक दूरी कितनी है, फाइव। अब हम लोग इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। Seventy seven point five into five minus thirty, thirty into ten, ये हमारा कितना आ गया, eighty seven point five, eighty seven point five kilo newton metre. अब हम लोगों को निकालना है Bending moment ई पर।
ई पे निकालने के लिए हम लोग देख रहे हैं, एक तो इसके कारण मोमेंट, एक इसके कारण मोमेंट, एक इसके कारण मोमेंट। तो कितना आएगा, माइनस का थर्टी इंटू इस थर्टी की ई तक दूरी पाँच, पाँच दस, पाँच पंद्रह, तो इंटू पंद्रह प्लस सेवेंटी सेवन है, सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव, इसकी ई तक दूरी कितनी है दस। फिर ये हमारा ट्वेंटी वाला क्लॉकवाइज आघूर्ण होगा तो माइनस का ट्वेंटी इंटू फाइव। इसको हम लोग कैलकुलेट करते हैं, कितना आएगा, seventy seven point five into ten minus thirty into fifteen minus twenty into five, ये हमारा कितना आ जाएगा टू टू फाइव। इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी दो सौ पच्चीस किलो न्यूटन मीटर। अब, अब हम लोगों को एफ पॉइंट पे और निकालना है, तो Bending moment एफ पॉइंट, तो जो हम लोग एफ पॉइंट पे आघूर्ण निकालेंगे तो क्या निकालेंगे, थर्टी इंटू एफ तक की दूरी, तो माइनस का थर्टी इंटू एफ तक की दूरी कितनी है, देखो पाँच, पाँच दस, पाँच पंद्रह और ये दो दशमलव सात पाँच, मतलब सत्रह दशमलव सात पाँच प्लस ये कितनी हो जाएगी, आर बी की value seventy seven point five into यहाँ तक दूरी पाँच, पाँच दस दो, बारह दशमलव सात पाँच, बारह दशमलव सात पाँच, ठीक। फिर माइनस का ट्वेंटी इंटू इस ट्वेंटी की एफ तक की दूरी कितनी है, पाँच और दो दशमलव सात पाँच, मतलब सात दशमलव सात पाँच, ठीक है। सारे बल हो गए, लेकिन ई एफ भाग का यू डी एल रह गया। ये कितना आएगा, सबसे पहले ई एफ भाग की यू डी एल को पॉइंट लोड में बदलेंगे। कैसे बदलेंगे, मान हमारा यू डी एल का दस किलो न्यूटन प्रति मीटर का है, तो कितने पे लग रहा है दो दशमलव सात पाँच पे, तो दस का पहले दो दशमलव सात पाँच में मल्टीप्लाई करा देंगे तो किस में बदल जाएगा, पॉइंट लोड में। करते हैं दस इंटू दो दशमलव सात पाँच, ये हमारा पॉइंट लोड आ गया। अब ये पॉइंट लोड हमारा यूडीएल के बीचों बीच काम करेगा, मतलब ई एफ भाग का जो यूडीएल है उसके बीच में काम करेगा। तो इस पॉइंट लोड की एफ तक की दूरी कितनी होगी, two point seven five by two, तो कितना आ जाएगा two point seven five by two. अब हम लोगों को इसको कैलकुलेट करना है, देखते हैं कितना आता है।
कितना है seventy seven point five into बारह दशमलव सात पाँच माइनस, ये हो गया माइनस का थर्टी इंटू सत्रह दशमलव सात पाँच माइनस बीस इंटू सात दशमलव सात पाँच माइनस दस इंटू दो दशमलव सात पाँच इंटू दो दशमलव सात पाँच डिवाइडेड बाई टू। कितना आ गया हमारे पास वैल्यू दो सौ तिरसठ दशमलव दो दो। कितना आ गया दो सौ तिरसठ दशमलव दो दो किलो न्यूटन मीटर। अब हम लोग एफ पे निकाल चुके हैं Bending moment, अब हमें ए पे Bending moment और निकालना है, तो निकाल लेते हैं Bending moment ए पे, जो कि जीरो आएगा। Bending moment ए पर, Bending moment ए पर निकालने के लिए थर्टी इंटू यहाँ तक दूरी माइनस का थर्टी इंटू दूरी कितनी है दस पाँच पंद्रह पाँच बीस पाँच पच्चीस, माइनस का थर्टी इंटू पच्चीस plus seventy seven point five, seventy seven point five into यहाँ तक दूरी कितनी है ट्वेंटी, ठीक है, माइनस ट्वेंटी इंटू यहाँ तक की दूरी, ट्वेंटी इंटू यहाँ तक दूरी कितनी है ए तक की पंद्रह, फिर माइनस इस भाग का यूडीएल दस इंटू दस का यू मतलब कितना आ गया सौ का पॉइंट लोड आ गया। इस पॉइंट लोड की ए तक की दूरी कितनी है फाइव। अब हम लोग इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, कितना आएगा देखते हैं। Seventy seven point five into twenty minus thirty into twenty five minus twenty into fifteen minus hundred into five. देखते हैं वैल्यू कितनी आई, जीरो, जीरो किलो न्यूटन मीटर। अब हम लोगों को Bending moment diagram प्लॉट करना है। Bending moment diagram प्लॉट करने के लिए हम लोग वही एक रेफरेंस लाइन मानते हैं। हम लोगों ने एक ये रेफरेंस लाइन खींच ली, यहाँ से ये रेफरेंस लाइन खींच ली। फिर सी पे हमारा Bending moment जीरो आ रहा है, ये हमारा सी पॉइंट है। बी पॉइंट पे Bending moment हमारा 150 आ रहा है माइनस का, यहाँ से हम लोगों ने मान लिया माइनस का 150 ये है। फिर डी पॉइंट पे Bending moment 87.5 आ रहा है, तो डी पॉइंट हमारा ये है, यहाँ से Bending moment 87.5 हम लोगों ने ये नाप लिया। फिर ई पे कितना आ रहा है 225, यहाँ से हम लोगों ने 225 नापा तो मान लो ये आ गया। फिर एफ पे कितना आ रहा है दो सौ तिरसठ, ये 225 था, दो सौ तिरसठ इससे ऊपर जाएगा, मान लो ये आ गया। और ए पे हमारा Bending moment फिर से जीरो हो रहा है। अब इन सारे पॉइंटों को मिला देना है। देखिए ये हमारा नेगेटिव है, इसको हमने इस तरीके से मिला दिया। फिर ये हमारा, इसको हमने इस तरीके से मिला दिया। फिर इसको हमने यहाँ से ई पॉइंट पे है, इसको हमने ऐसे मिला दिया। फिर ई, ये हमारा ई है और ये ए है, ई ए भाग में हमारा यूडीएल लगा है, सॉरी हाँ यूडीएल लगा है। इस यूडीएल के कारण जो हमारा बीएमडी बनेगा वो कैसा बनेगा, पैराबोला। तो हम लोग पैराबोला इसको मिला देते हैं इस तरीके से, और इसको यहाँ से ये पैराबोला मिला देते हैं। अब हम लोग इसके मान को शो कर देते हैं। ये हमारा कितना आ गया, ये कितना है दो सौ तिरसठ दशमलव दो दो, ये हमारा दो सौ तिरसठ दशमलव दो दो है। ये कितना है हमारा ई पे 225 किलो न्यूटन मीटर, ये कितना आ गया 225 kilo newton metre. D point पे हमारा 87.5 है, तो ये हमारा 87.5 किलो न्यूटन मीटर हो गया। और ये हमारा कितना है 150 किलो न्यूटन मीटर। ये हमारा माइनस में और ये प्लस में।
तो ये रहा हमारा ओवरहैंगिंग केस का एसएफडी और ये रहा बीएमडी। उम्मीद करता हूँ कि कुछ थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। इस वीडियो को आप लोग जब दो दोबारा देखोगे तो ये हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।